हेलो, आज हम बात करने वाले हैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया के एडमिशन 2021 के बारे में बात करने वाले हैं। एडमिशन 2021 से रिलेटेड बच्चों को बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं, ये हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। अब क्या-क्या डाउट आ रहे हैं ये हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आइए एक एक करके बात करते हैं कि क्या-क्या बच्चों को डाउट आ रहे हैं। एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड डाउट आ रहा है, चाहे स्कूल का एप्लीकेशन फॉर्म हो या फिर यूनिवर्सिटीज़ का। पीएचडी एंट्रेंस के रिगार्डिंग जो है डाउट आ रहा है और अदर भी डाउट आ रहा है। सिलेबस के रिगार्डिंग, सिलेबस कैसे चेक करें, एलिजिबिलिटी कंडीशन के रिगार्डिंग कैसे चेक करें, ये भी बहुत सारे डाउट्स बच्चों को आ रहे हैं। तो एक एक करके हम जो है इसमें सारे डाउट्स के बारे में बात करने वाले हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आ सकता है 2021 का? अगर हम एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बात करें तो देखिए एप्लीकेशन फॉर्म मार्च एंड या हम कह सकते हैं अप्रैल में एप्लीकेशन फॉर्म आने के जो है काफ़ी चांसेस हैं। एप्लीकेशन फॉर्म अब डिले क्यों हो रहा है एप्लीकेशन फॉर्म? जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि एडमिशन जो है फैब तक के एडमिशन्स हुए हैं, यही रीज़न है कि एप्लीकेशन फॉर्म आने में डिले हो रहा है और कोई रीज़न नहीं है, क्योंकि अभी एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ ही कंप्लीट हुई है। तो ये तो आप लोगों को पता ही है कि एप्लीकेशन फॉर्म इस वजह से डिले हो रहा है। अब कब तक आ सकता है एप्लीकेशन फॉर्म? अगर मैं बात करूँ एप्लीकेशन फॉर्म आप कभी भी आ सकता है और बाकी जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म आएगा मैं वीडियो बना के आपको अपडेट कर दूंगा ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। फॉर्म कैसे फिल करना होगा ताकि आप फॉर्म फिल करते वक्त कोई गलती ना करें, रिजर्वेशन कैटेगरी, आप एलिजिबिलिटी कंडीशन, ये सब के बारे में हमने इसीलिए एक एक करके हर चीज़ के बारे में बात कर ली है ताकि आप लोग फॉर्म फिल करते वक्त गलती ना करें। और फॉर्म जब फिल करेंगे ये भी मैं आप लोगों को बता दूंगा कि आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको क्या किन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो एप्लीकेशन फॉर्म जैसे ही आएगा मैं आपको वीडियो बना के अपडेट कर दूंगा। बस अब ये कह सकते हैं कि हाँ, अब एप्लीकेशन फॉर्म कभी भी आ सकता है, ठीक है। तो एप्लीकेशन फॉर्म की आप टेंशन ना लें, जब आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। आप अपने कोर्स की एंट्रेंस की प्रिपरेशन करते रहें जैसे भी प्रिपरेशन कर रहे हैं। सेकंड डाउट पीएचडी एंट्रेंस के बारे में। पीएचडी एंट्रेंस के रिगार्डिंग अगर हम बात करें तो पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट के रिगार्डिंग अब कभी भी नोटिस आ सकता है। पीएचडी एंट्रेंस के रिगार्डिंग अब आपको बस सिर्फ इतना ही करना है, आप रेगुलरली जो है 2 से 3 बार दिन में साइट्स को चेक करते रहें, ठीक है। अगर आप पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जल्द से जल्द अब कभी भी नोटिस आ सकता है इसके रिगार्डिंग, तो आप चेक करते रहें। दिन में 2 से 3 बार जो है साइट्स को ज़रूर चेक करें, ऐसा ना हो आपका एंट्रेंस टेस्ट छूट जाए, ठीक है। बाकी जैसे ही पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट के रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा वीडियो बना के, ये कोई दिक्कत नहीं है, पर आप भी खुद भी चेक करते रहें, ठीक है। ये सेकंड डाउट आप लोगों का क्लियर हो जाना चाहिए पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट। और अदर डाउट्स बच्चों को क्या आ रहे हैं, थर्ड अगर हम बात करें एलिजिबिलिटी, देखिए एलिजिबिलिटी के लिए मैंने आप लोगों को एक वीडियोस बना के अपडेट कर रखा है कि आप एलिजिबिलिटी कैसे चेक कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, आप प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर लीजिएगा, ओल्ड प्रोस्पेक्टस जो है उसमें आपको जो है एलिजिबिलिटी कंडीशन आप उसमें आसानी से चेक कर पाएंगे कि आप किसी कोर्स के लिए एलिजिबल हैं या नहीं हैं। प्रोस्पेक्टस जो है टेलीग्राम पे अपलोड होगा, तो आप वहां से भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी एक बार मैं वापस अभी प्रोस्पेक्टस अपलोड कर दूंगा, स्कूल का भी और जो है यूनिवर्सिटीज़ का भी, ताकि आप अगर अब भी चेक करना चाहें तो अभी भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग आपको डाउट नहीं होना चाहिए। फोर्थ जो डाउट है, सिलेबस कैसे चेक करें। सिलेबस के लिए भी जो है एक वीडियो अपलोड करी हुई है। देखिए Jamia admission 2021 से रिगार्डिंग जो है एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें आपको सारा अपडेट किया जा रहा है, इसीलिए हर चीज़ के बारे में जो है उसमें आपको मैंने इसीलिए बता रखा है। डाउट के लिए भी एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर एडमिशन 2021 से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है कि आपको सिलेबस कैसे चेक करना है, आपको उस प्लेलिस्ट में जाना है, आपको प्लेलिस्ट में आपको वीडियो चेक करनी है कि एंट्रेंस टेस्ट सिलेबस आपको कैसे चेक करते हैं और बाकी आप कैसे चेक कर सकते हैं। आपको Jamia Millia Islamia की साइट पे जाना है, J M I C O E dot in पे, वहाँ पे आपको एंट्रेंस टेस्ट सिलेबस का दिख जाएगा, तो आप वहाँ पे क्लिक करके जो है अपना एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस चेक कर सकते हैं। बाकी आप एक वीडियो देख लीजिएगा जो मैंने बना रखी है, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो आप बता दीजिएगा, मैं हेल्प कर दूंगा आपकी। ठीक है, तो एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस के रिगार्डिंग जो है आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस कैसे चेक करना है। हाँ, अभी कुछ कोर्सेज का एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस Jamia Millia Islamia की साइट पे नहीं आ रहा है, पेज नॉट फाउंड लिखा आ रहा है। ठीक है, तो जितना जल्दी हो सकेगा मैं आपको जिन कोर्सेज़ का अवेलेबल नहीं है या नहीं आ रहा है, तो जैसे ही अवेलेबल होगा मैं आपको वीडियो बना दूंगा। ठीक है, तो आपको उस चीज़ से रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब इसके अलावा आप लोगों को कोई और डाउट आ रहा होगा तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अगर सबका वैसे ही कमेंट होंगे उस टॉपिक्स पे ही होंगे तो उस पर अलग से वीडियो बना दी जाएगी, अदरवाइज़ आपके कमेंट में ही आपका आंसर दे दिया जाएगा। अगर कमेंट में ही आपके क्वेश्चन का जवाब दिया जा सकेगा तो आपका आंसर उसी में मैं आपको बता दूंगा। एप्लीकेशन फॉर्म के रिगार्डिंग अब आप डाउट ना रखें, जल्द से जल्द एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा और आपको अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, थैंक यू.